नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाने वाले हैं सिर्फ एक चम्मच घी में यह एकदम सुपर सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली स्वादिष्ट मिठाई, जो शायद आपने इस तरीके से तो कभी नहीं बनाई होगी, जिसे आप देखते ही बनाएंगे क्योंकि बनाने में एकदम आसान। चलिए बनाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है एक कटोरी बेसन और इसके साथ में डाल देंगे यहाँ पर थोड़ी सी मैदा। तो यहाँ पर मैदा मैंने लिया है लगभग दो से तीन चम्मच। और इसके बाद इसको ऐसे ही थोड़ा सा मिक्स करके यहाँ पर रोस्ट करना है, बस बिना कुछ डाले इसको यहाँ पर पकाना है। मतलब पाँच से सात मिनट इसको ऐसे पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। तो यहाँ पर बस ज़्यादा कलर भी चेंज नहीं करना है, हल्का सा ये ब्राउन होना शुरू हो जाएगा, लेकिन आपको इतना दिखाई नहीं देगा, लेकिन वो भुन जाता है, मतलब कच्चा नहीं रहता है। तो यहाँ पर बाद में भी इसको पकाना है, तो बस इससे ज़्यादा पकाने की इसको ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। हल्का सा ठंडा करने के बाद इसको हम छान लेंगे एक छन्नी से। तो यहाँ पर छानने का ये है, इसमें अगर कोई गांठ वगैरह होगी तो वो ऊपर रह जाएगी, क्योंकि जब भी हम ऐसे रोस्ट करते हैं तो कुछ गांठें बन जाती है। तो यहाँ पर देखिए इसको हमने छान लिया। अब इसके बाद कुछ चीज़ ऐड करने वाले। तो यहाँ पर मैंने लिया है ये मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर दो से तीन चम्मच इसके अंदर डाल देंगे मिल्क पाउडर, इससे काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है इस मिठाई में ऐसे। तो इसके बाद डाल देंगे ये मैंने लिया एक कप के आसपास रिफाइंड ऑयल। तो यहाँ पर बिना घी के बनाने वाले हैं, तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल से बनाएंगे और ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है इस तरीके से आप बनाएंगे तो। तो यहाँ पर बस बिल्कुल एकदम जैसे तेज़ स्मेल वाला ऑयल नहीं लेना आपको, जैसे सरसों का तेल वगैरह, उससे काफ़ी स्मेल आती है। तो यहाँ पर आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं, कोई भी जो भी आपके पास है। और इसको ऐसे मिक्स कर लिया हम, देखिए हमने। अब इसके बाद चाशनी तैयार करेंगे। एक कटोरी चीनी, और जितना हमने चीनी लिया है उससे हाफ पानी डाल देंगे, हाफ कटोरी पानी लिया है। इसके बाद इसको पकाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर चीनी घुलने के बाद बस पाँच से सात मिनट में ये चाशनी तैयार हो जाती है। थोड़ा सा हमें एक तार की चाशनी तैयार करनी है यहाँ पर। तो यहाँ पर बीच में चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए लगभग एक तार इसमें अच्छे से बन रहा है, बस ये चाशनी तैयार है। तो यहाँ पर चीनी में आप पानी कम डालेंगे तो चाशनी जल्दी तैयार होती है। और इसके अंदर डाल देंगे जो हमने बेसन को मिक्स करके रखा था। तो यहाँ पर इसको डालने के बाद इसको अच्छे से पकाना है यहाँ पर। तो यहाँ पर इसको लगातार ऐसे चलाते हुए पकाना है। अगर आप बीच में छोड़ देंगे तो नीचे जलना भी शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर साइड से अच्छे से मिक्स करते हुए बस इसको पका लेंगे अच्छे से। और यहाँ पर आपको पता चल जाएगा लास्ट में ये पैन छोड़ना शुरू कर देगा ऐसे पकते पकते अपने आप ही। और लगभग आठ से दस मिनट के समय में ये तैयार हो जाता है वैसे। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम जिस भी बर्तन में सेट करेंगे उसको भी थोड़ा तैयार कर लेते हैं, थोड़ा घी या ऑयल लगाकर। तो यहाँ पर पहले से ही आप तैयार करके रख लें, क्योंकि यहाँ पर बाद में बिल्कुल भी समय नहीं मिलता, ये मिठाई बहुत जल्दी सेट हो जाती है। तो यहाँ पर इसको देखिए हम रख देंगे। और ये मैंने लिया है थोड़ा सा बचा हुआ जो रिफाइंड ऑयल था। और इसके बाद डाल देंगे इसके अंदर एक चम्मच देसी घी लिया मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पर एक से दो चम्मच ही देसी घी डालने वाले हैं, बस इससे ज़्यादा नहीं। तो इस मिठाई को एक चम्मच घी में बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर ये ट्रिक आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इसके बाद डाल देंगे यहाँ पर जो हमने तैयार किया घी और रिफाइंड ऑयल को मिक्स किया है।
और इसके बाद और पका लेंगे इसको अच्छे से। और यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए थोड़ा सा ये घी डालने के बाद ऐसे पैन छोड़ना भी शुरू हो जाता है ऐसे। तो यहाँ पर बस कुछ देर में ये मिठाई तैयार हो जाएगी, ज़्यादा समय नहीं लगता इसके बाद। तो जैसे जैसे पकता जाएगा ये बहुत जल्दी सेट होती है मिठाई ऐसे, और एकदम बहुत ही सॉफ्ट अच्छी बनती है। आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इस तरीके से ये मिठाई इतनी अच्छी बनती है, आप एक बार नहीं बार बार बनाना पसंद करेंगे। और ये देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ये पैन छोड़ना शुरू हो गया। बस इससे ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, आप डाल देंगे इसको फटाफट। तो यहाँ पर और ज़्यादा देर रखेंगे तो ये एकदम हार्ड मिठाई हो जाती है, जल्दी सेट हो जाती है, कढ़ाई के अंदर ही सेट हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए डालते ही कुछ सेकंड के अंदर ही ये एकदम अच्छे से सेट होनी शुरू हो जाती है। और यहाँ पर हम जल्दी इसके पीसेस कट कर देंगे, बस पाँच मिनट के अंदर ही। और पाँच मिनट के बाद ये बस यहाँ पर मतलब हल्की ठंडी हो गई है, थोड़ी भी पूरी ठंडी नहीं हुई है, लेकिन अब इसके हम पीसेस कट करेंगे। अगर आप बाद में कट करेंगे तो ये कट नहीं होते हैं, थोड़े हार्ड हो जाते हैं। वैसे तो सॉफ्ट रहती है लेकिन कट करने में थोड़े से हार्ड लगेंगे तो अच्छे से नहीं कट पाएंगे। तो यहाँ पर आप कट करके छोड़ दें पाँच से दस मिनट के लिए और फिर इसके पीसेस निकालें। तो यहाँ पर मिठाई हमारी देखिए अच्छे से सेट हो गई। अब निकाल कर मैं दिखा देती हूँ कैसी बनी है मिठाई। और यहाँ पर ये मिठाई बिना फ्रिज के भी आसानी से सेट हो जाती है, पाँच दस मिनट के अंदर ये देखिए कितनी अच्छी मिठाई सेट हो गई है। तो निकालने से आपको पता चल रहे होंगे। तो यहाँ पर और पीसेस भी मैं निकाल कर आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर इस मिठाई को आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। कम सामान में भी आप बना सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी मिठाई बनी है। तो थोड़ा सा मैं तोड़कर भी आपको दिखाऊंगी कैसी मिठाई बनी है। और रियली ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और आपको पता ही नहीं चलेगा आप इतने इसमें क्या यूज किया है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम अच्छी, मुंह में घुल जाने वाली ऐसी मिठाई बनती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हूँ तोड़कर भी, ताकि आपको पता चल जाए कितनी अच्छी बनी है। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए कितनी अच्छी सॉफ्ट मिठाई, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा। चलिए जल्द मिलेंगे और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.